हेलो फ्रेंड्स, जय बद्री विशाल। फ्रेंड्स, आइए आज बनाते हैं pasta देसी और विदेशी दोनों तड़कों के साथ में बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। और यकीन मानिए, अगर आपने इस तरीके से एक बार भी ट्राई कर लिया ना तो बार बार आप इसी तरीके से बनाओगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने पैन गैस पर चढ़ा दिया है। आप कोई भी गहरा बर्तन ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें पानी डाल दिया है और उसके बाद में इसमें हमें लगभग दो चम्मच के करीब मैंने इसमें तेल डाल दिया है, जिससे कि pasta आपस में चिपकने ना पाएँ। तो बस इसको हमें तेल डाल के छोड़ देना है जब तक कि इसमें अच्छा खासा उबाल ना आने लगे। तो यहाँ पर पानी थोड़ा थोड़ा सा अब उबलने लगा है तो और अब तेज़ी पकड़ रहा है। तो बस अब इसमें हम डाल देंगे pasta. और यहाँ पर एक बाउल भरकर मैंने pasta लिया है। पानी इतना होना चाहिए कि जिससे कि pasta डूबा रहे। तो बस यहाँ पर हम इसको अच्छे से इसको उबाल लेंगे। हाँ, ध्यान रहे कि हमें इसको ओवर कुक नहीं करना है, मतलब हंड्रेड परसेंट इसको नहीं पकाना है। तो यहाँ पर हमारा pasta नाइन्टी परसेंट कुक हो चुका है। तो बस अब इसका हम गैस बंद करेंगे और इसको हम हम उतार लेंगे और उसके बाद में छन्नी में छान लेंगे। और अगर आपका pasta ज़्यादा कुक हो गया है, मतलब हंड्रेड परसेंट कुक हो गया है, तो बस इसमें फ्रिज वाला जो ठंडा पानी होता है ना, आप उसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पर नॉर्मल पानी का जो है टेम्परेचर का, तो बस मैंने उसे थोड़ा सा डाल दिया है। दोबारा से मैंने पैन चढ़ाया है और उसके बाद में इसमें हम लगभग एक बड़ा चम्मच के करीब मैंने तेल डाल दिया है और उसके बाद में इसको हमें अच्छे से गर्म हो देने होने देना है। तो यहाँ पर बस अब ये तेल हमारा गर्म हो गया है और अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और साथ ही इसमें हम डालेंगे अदरक कद्दूकस किया हुआ और लहसुन कद्दूकस किया हुआ। तो बस इसमें एक चम्मच के करीब मैंने दोनों चीज़ें ली थी और साथ ही दो हरी मिर्च को मैंने बारीक बारीक कट कर लिया था और इसको हमने डाला है। और इसको बस हमें थोड़ा सा इसको भूनना है, बहुत ज़्यादा इसको हमें नहीं पकाना है, बस इसका लहसुन का थोड़ा सा कच्चापन चला जाए। तो बस अब यहाँ पर इस स्टेज पे हम डालेंगे प्याज और एक प्याज मैंने डाला था और इसको मैंने बारीक कट कर लिया था और उसके बाद में इसको भी बस हमें सॉफ्ट होने तक इसको हमें भूनना है। तो यहाँ पर प्याज हमारा सॉफ्ट हो चुका है और अब इसमें हम डालेंगे टमाटर। तो बस एक टमाटर मैंने ले लिया था और छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे कट कर लिया था। उसके बाद में तुरंत ही हम इसमें नमक डाल देंगे जिससे कि टमाटर गल जाए जल्दी। तो यहाँ पर बस नमक डालते ही इसको हमें बिल्कुल चलाते जाना है और बस हमें सॉफ्ट ही करना है, बहुत ज़्यादा हमें गलाना नहीं है कि बिल्कुल एकदम सॉस जैसा बिल्कुल ग्रेवी तैयार कर लें। तो बस इसको हम ऐसे बराबर चलाते हुए जाएंगे और अब हमारा टमाटर धीरे-धीरे से ये गलने लगा है। तो बस टमाटर हमारा अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इस हम गैस का फ्लेम एकदम स्लो कर देंगे और इसमें हम हल्दी डालेंगे। आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने इसमें हल्दी डाला है। साथ ही इसमें एक टीस्पून मैंने pasta मसाला डाला है। तो बस इसको डालने के बाद में ही जिसमें मैंने pasta उबाला था तो बस वही पानी हमें एक कटोरी, छोटा कटोरी में मुझे डाल देना है और उसके बाद में इसको अच्छे से मसाले को हम भूनेंगे। और तब तक भूनना है कि जब तक कि इसमें तेल दिखने ना लगे। तो बस इसको बराबर चलाते हुए जाएँगे और इसके बाद में मसाला बिल्कुल अब यहाँ पर हमारा भुन चुका है, तेल दिखने लगा है। तो बस फ़ौरन ही अब इसमें हम अपना ये pasta डाल देंगे। तो बस देख रहे हैं तेल डालने से बिल्कुल भी चिपका नहीं है, एकदम एकदम खड़े खड़े से दिख रहे हैं। तो बस ये स्टेज पे तुरंत ही हम इसमें एक चम्मच के करीब हम इसमें मेयोनीज डालेंगे और साथ ही एक ही चम्मच भरकर लगभग हम टोमेटो केचप डालेंगे। मेयोनीज ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप इसको डालेंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनकर ये तैयार होता है। तो बस इसको हम pasta के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब यहाँ पर इसको अच्छे से चलाने के बाद में बस इसमें अब हम डालेंगे ओरिगेनो और आधा चम्मच के करीब मैंने ओरिगेनो डाला है। बहुत ही अच्छा टेस्ट इसमें आता है। तो बस यहाँ पर हमारा देसी और विदेशी के तड़के वाला ये हमारा pasta तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, एक बार आप लोग इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और यकीन मानिए ये स्वाद आपको बिल्कुल भूलने वाला नहीं है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये recipe पसंद आती है तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हाँ, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। Okay friend, thanks for watching.